हेलो स्टुडेंट वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल आईसी एसी मैथ कल हमने कर लिया था चैप्टर नियू अपना रेशो एंड प्रोपोर्शन की नाइन एक्सराइज स्टार्ट कर दी थी हमने आज हम सुरू करने वाले थर्ड क्वेश्चिन का फर्स्ट पार्ट इसका ह 3rd question के इंदर कव दाना कि जो हमारी ratio होती है उनके अनदर कौन सी दोनों में से greater होग ऐसे इस question में बता और इन दोनों को 63 से multiply करना, पहले क्या करेंगे, 4 upon 9 को multiply करेंगे, 63 से and 3 upon 7 को भी किस्से करेंगे, 63 से multiply कर देंगे, तो 9, 7 जा 63, 4, 7 जा कितना होगे, अपने पास यहाँ पर 28 होजेगा, ऐसी यहाँ पर 7, 9 जा 63, तो 9, 3 जा कितना होजेगे, आपर 27, अब देखो, यह 28 और यह 27 है हमने बताना था कि कौन सी ratio बढ़ी है, तो कि हो जाएगी, 28 वाली बढ़ी है, यानि कि 28 कि सिया था अपना इस सिया था, इस से तो अपनी जो यह वाली ratio होगी, यानि कि 4 ratio 9 is greater, ठीक है बगी, तो हमारी यह greater हो जाएगी है, उसके बाद चलतें, next question पर, इसी का ही second part है, same to same कर ना, पहले mixed fraction से complete कर लेते हैं, 3 to the 6 और 1, 7 upon 3 ratio, 3 3 9 और 1, 10 upon 3, 3 से 3 कट जाता भी अपना, या डिवाइड करके देख लो ऐसे, 7 upon 3 को डिवाइड कर ले ना, 10 upon 3 से, मैंने आपको पहले बताया था कि जो निच्चे वाला होता, रैसी प्रोकलों को उपर चला जाता है, 3 उपर इसको solve करते, देखो या पहले, 3.6 है या नहीं कि 3.6 डिवाइड में 4.8, अब इन दोनों के पॉइंट हट आ लेते हैं, 3.6 का पॉइंट हट आओ, देखो, 36 by 10 हो जाएगा, इसका पॉइंट हट आएगा, इसका पॉइंट हट आने लिए नीचे 10 लगाना पड़ेगा, उस अब ये दोनों किसके table पे डिवाइड हो जाते हैं, 6 पे table पे डिवाइड होते हैं, 6 पे कर दो, अब देखो, 6, 6 जा 36, अब ओन में, 6, 8 जा 48, ठीक हा भी, अब फिर 2 पे डिवाइड हो जाता है, तो 2 पे नीचे, 2 पे करेंगे, 2 पे करेंगे, तो 2, 3, 6, 2, 4, 8, तो आगए वही 3 by 4 यानिकी 3 ratio 4 यहां पर लिख लेंगे 3 ratio 4 अभी तक हमने क्या किया सिर्फ इन दोनों रेशो को इस सेड़ पॉइंट से सिंपल में लेके गए इस सेड़ रेशो मिक्स्ट फ्रेक्शन में था तो हम सिंपल में लेके गए हैं यहां तक हम ने स्कूशन को सिंपल किया वस अब इसको सोल करना स्टार्ट करते हैं देखो 7 upon 10 यहां पर कितने 7 upon 10 और यहां पर कितना थ्री अपॉन पहले इंडोनों का ऐलत्यूम निकाले जोस है एक एसर iss निकालेंगे कशने था और फ्रेस्ट नीतिता है इसका 2 यह तो दोनों से ट्वेंटी से अ कर देखो टंटूज अट्वेंटी तो कितना हो इहां पर सेवनटूज ढूंटीग इससी इति हुआ पनी तो 3.6 और 3.6 ratio 4.8 हमारी क्यों होगी यहाँ पर यह greater ratio हो जाएगी ठीक है यह क्या हो जाएगी अपनी greater ratio हो जाएगी और यह हमारा question यहाँ पर complete हो जाएगा next question अभी अपने पास question number third का third part देखो इस question को कैसे कर सकते हैं भी 1 upon 2 as it is उसके डिवाइड में क्या कर देंगे आप यह 1 upon 3 कर देंगे ठीक है घूम के उपर चला गया अपना तो 1 upon 2 इंटो में 3 upon 1 तो कितना हो जाएगा यह 3 upon 2 हो जाएगा ठीक है या नहीं कि इसको लिख सकते में यहां पर क्या 3 upon 2 हो जाएगा यह हो गया अब इसको कर लेते है थोड़ा soul 1 upon 6 as it is इसके डिवाइड में भी 1 upon 4 घूम के उपर चला जाएगा ऐसे इसको डिवाइड कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा यह यह आपने पास 2 upon 3 इन दोनों में सब्ताना कौन सा बढ़ा देखो एलसिम कितना हो जाएगा तो 6 से से मल्टिपलाए और 6 से इस से मल्टिपलाइ दो देखो 2 3 6 तो 3 3 9 3 2 6 2 2 जा कितना हो यहां पर 4 तो इन दोनों में से कौन सा बढ़ा नाइन बढ़ा वह यह वाला बढ़ा तो यह किस से था इस से था इस से तो यानिकि हमारी जो 1 by 2 रेशो 1 by 3 होगी यह वाली हमारी रेशो क्योंगी रेशो इस रेशो इस ग्रेटर ठीक है भी तो यह रेशो ग्रेटर हो जाएगा अपनी अब इसके अंदर भी बताना ऐसे से मिक्स्ट्रेक्शन को कॉम्प्रेट कर लेते हम भी 3 3 9 और बन 10 अपॉन में 3 रेशो 6 4 24 और बन 25 अपॉन में 6 वह डिवाइड कर लेते है फिर इसको तो कि जाके जाके होजेगा 10 अपॉन में 3 हो जाएगा इंटो में क्या कर देंगे आपे 25 अपन 6 है एक घूम की उपर चला जाएगा भी 6 अपॉन में 25 अब काट लो इसको 3 टूजा 6 5 टूजा 10 और 5 5 25 तो कितना अपॉन करके 2 टूजा 4 और निच्छे 5 भी बचा तो 5 बन जा 5 या तो 9 अपॉन 10 आ गया अब देखो पने पास क्या बचा फॉर अपॉन 5 है और 9 अपॉन 10 बताना इन दोनों में से कौन सा बढ़ा होगा तो सबसे पहले स्काल सिम्ले लिखते हैं भी 5 और 10 क्यों क्यों गावगा वी 5 और 10 कैल सिम्क्राइब देख लेते हैं आपे 5 से करते तो फाइफ लिखना प्यास कि कि बताना देख तो जैनलों कितना तैने तो यहां भी तैन से मॉल्टीप्लाइब और यहां पर भी ठैन से मॉल्टीप्लाइब फाइसे चुड़ा इंसरे पर फट जैने चेंट गट्यक्राइब तो इन दोनमें से रेशो कौन सी बढ़ी अँग यह वाली बढ़ी है तो यह नहीं कि यह कौन से सिया था 9.10 से और 9.10 किस सिया था इस से तो हमारी जो 0.9 ratio 1 होगी वो क्या होगी इस greater और यह हमारे यहां पर question complete हो जाए होगी next question अभी अपने पास question number 4th का first part इसके अंदर क्या करना भी 4th question में हमने दिखाना है हमें ratios दियोंगी जैसे 2 ratio 3 5 ratio 9 और 11 ratio यहां पर 15 अपने पास अब हमने क्या करना है इन ratios के अंदर हमने soul करके दिखाना है कि कैसे इनको ascending order में लगा सकते भी हम ठीक है तो देखो कैसे करेंगे अब सबसे पहले क्या करते हैं आम इनको लिख लिखते है अब निच्चे देखो 3 है 9 है 15 है यहां से अलग से रखो इनको 3 9 और 15 और इन कैल्सिम निकालो भी 3 से करो 3 बन जा 3 3 3 जा 9 3 5 जा 15 फिर 3 से और फिर 5 से करेंगे तो 1 1 1 आलेगा ठीक है बई अब देखो यहां पर क्या करेंगे 5 3 जा 15 15 3 जा 45 तो 45 आपका क्या गया है आपे LCM आगया 45 तो आपने क्या कर देने हैं आपे 45 से multiply कर दो both side इनको 45 multiply by 45 multiply by 45 roughly करके देख लेना चाहिए इससे काटते है 15 जा कितना होता थर्टी कॉमा फिर 95 जो 45 55 जा 25 कॉमा फिप्टीं जो 45 इलावन से थर्टी तो सबसे छोटे वाला कौन सा भी यह वाला असेंडिंग ओडर में लगा रहा ना तो सबसे पहले छोटे वाला रख आपने पास कितना है 25 25 फिर यह से यह हमारे क्यों जाएगा यह चोटा किससे 30 से 30 हो जाएगा और यह किसे छोटा अपना भई 33 से चीक है तो देखो यह आपर आरे पास आगया 25 30 और 33 अब हमने देखना 25 कॉन सा था बीच वाला बीच वाला कॉन सा था अपना यह था 5 रेशो 9 तो लिखो यह आपर 5 रेशो 9 यह रेशो उसके बाद छोटा 30 कॉन सा था पहले वाला पहला कितना टू रेशो 3 टू रेशो 3 लेजन फिर अगले वाला गोंसा भई 11 रेशो 15 11 रेशो 15 और हमने इन रेशो उसको क्या कर लिया भी असेंडिंग ओडर में हमने इसको अरेंज कर दिया ठीक है ऐसा सेम तो सेम करते हैं नेक्स्ट वेशन के अंदर नेक्स फिर कोवा 3 अपॉन में 8 रखना भी अब देखो यहां पर क्या है 7 यहां पर यहां पर 14 और यहां पर है 21 और अपने पास 8 ठीक है वही तो इनसे सबी के अंदर हमने क्या करना है डेकर देखना सबसे पहले 7 का 14 का 21 का और 8 का यहां पर रफली ले लेते हैं ठीक है 7 का रोकर तो यहां पर हम factorization कर लेंगे देखो सबसे पहले 7 लिखेंगे 14 21 और 8 7 की बाद 14 21 और 8 देखो सबसे पहले 7 से करते हैं 1 2 3 और 8 फिर करते हैं 2 से 1 1 3 4 फिर करते हैं 3 से 1 1 1 4 फिर करते हैं 4 से 1 1 1 1 1 तो अपने पास इन सबी को multiply कर लो 4 3 जा 12 12 जा 24 24 को 7 से multiply करो भी कितना आजएगा 7 4 जा 28 का यह 2 करी का 7 तो 168 अपना क्या आगया यहां पर LCM आगया अब इन सभी को 168 से multiply कर लो भी रफली 168 168 168 और 168 अब देखो भी अगर मैं 7 से multiply करता हूं यहां पर क्या करता हूं से करता हूं सोरी 7 से divide कर देते हैं इसको 7 2 जा 14 बच्चे कितना बढ़ी 274 जा 28 तो 24 आया बढ़ी 24 को 5 से multiply कर लो 5 4 20 का 0 2 2 करी 5 2 जा 10 ओर 2 12 120 अब इसको कर लो सेम तो सेम यहां पर क्या करेंगे 14 को काटतों मैं यहां पर अगर 14 बच्चे कितने बढ़ी दो 14 जा 28 12 108 क्ना आ गया बवहां यहां फरो कर देखो सब्सक्राइड कि da 100 करते हो इस ने करते हैं लास्ट वाला भी कौन सा है, लास्ट वाला, 63, फिर इससे बड़ा कौन सा भई, 63 से बड़ा यहाँ पर 108, तो 108 लिखेंगे, फिर इससे बड़ा कौन सा भी यहाँ पर 120, 120 लिखेंगे, फिर इससे बड़ा कौन सा भी यहाँ पर अपने पास, 108 के बाद 160 आजएगा तो हमने इसको कर लिया सेंडिंग ओडर में अब देखते हैं इसके रिगार्डिंग रेशो कौन कौन सी थी 63 लास्ट वाले थी तो लास्ट की रेशो कितने अभी 3 8 3 रेशो 8 ठीक है उसके बाद 108 कौन सी थी second number की रेशो second number कौन सा अपने पास है रा नाइन ऑने रेशो 14 तोना इन रेशो 14 ठीक है वह उसके बाद लाश्ट वाली कौन सी थी नमबर पर पहले नमबर पिव में बंटीव तो यनिकणी इसे भी रेश्यो को क्या कर लिया असेंडिंग ओडर में अरेंज कर लिया यहां पर अपना question complete हो चुका है ठीक है हाँ यहां तक हमारा question complete हो चुका है अब देख लो हमने question fourth complete कर लिया आज 9 एक्सरसाइज का ठीक है आगे के question हम कल करेंगे यहां तक अगर किसी को कोई doubt आता है या कुछ problem आते है किसी question में तो आप मुझे comment भी कर सकते हो thank you